नमामि धन्वंतराय नमः। Hello guys, AYURGANGE welcomes you. So guys, AYURGANGE channel के माध्यम से आज जो हम पढ़ेंगे वो हमारा fourth year B M S fourth year में जो एक हमारा सब्जेक्ट है रिसर्च एंड Statices, उसका फर्स्ट पॉइंट है as per C C M syllabus historical background of research and evidence. तो उसी के बारे में आज हम बात करेंगे, जिसमें कि हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे कि कैसे इस आयुर्वेद के अंदर रिसर्च का महत्व है और कहाँ कहाँ पर वो वेरी करता है। तो देखिए, सबसे पहले हम किसी भी चीज़ को बात करें तो उसकी सबसे पहले हमें नींव यानी कि उसकी जो रूट्स हैं, बेसिक रूट, उनको ध्यान रखना होता है। तो आयुर्वेद की जो बेसिक रूट है उसका सर्जन यानी कि आयुर्वेद की उत्पत्ति हुई कैसे है। तो देखिए, ऐसा है, आयुर्वेद की उत्पत्ति कहीं से नहीं हुई। जब हम सुश्रुत संहिता पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी स्पष्ट हुआ है कि ब्रह्मा जी ने भी आयुर्वेद का स्मरण किया था। तो ब्रह्मा जी ने आयुर्वेद का स्मरण किया, it mean कि ये पहले से ही प्रेजेंट था, उन्होंने केवल इसको रीड आउट किया था। और रीड आउट करने के बाद में जो ज्ञान था अपना वो आगे दक्ष प्रजापति जी को दिया। दक्ष प्रजापति ने यही गुरु शिष्य परंपरा को आगे बढ़ाते हुए अश्विनों कुमारों को दिया ये ज्ञान, और फिर ये ज्ञान इंद्र को मिला। इंद्र के द्वारा ये ज्ञान बहुत सारे ऋषियों मुनियों को प्राप्त हुआ, जिसमें ये पुनर्वसु, आत्रेय, धन्वंतरी, भारद्वाज, सुश्रुत, वाग्भट, नागार्जुन और चरक जैसे कई सारे ऋषि मुनि थे। तो अब ये बात यहाँ पर उठती है कि जो हमारे आचार्य थे उन्होंने किस प्रकार से यहाँ पर कंट्रीब्यूशन किया अपना। तो देखिए, जो आचार्य चरक थे उनके बारे में हम जानते ही हैं कि आचार्य चरक की चरक संहिता है और उनका चिकित्सा स्थान काफ़ी श्रेष्ठ है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन्स के लिए शमन और शोधन चिकित्सा के योग बताए हैं और उनको डेवलप किया है। इसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं किसके बारे में, आचार्य सुश्रुत जी के बारे में, तो आचार्य सुश्रुत जी ने क्या करा है, वेरियस टाइप्स ऑफ ऑपरेशन इन्होंने बताए हैं, यानी कि शल्य चिकित्सा पर इन्होंने ध्यान दिया है और उसको अच्छे से डेवलप किया है। उसी प्रकार आगे बढ़ेंगे तो आगे हम देखेंगे नागार्जुन जी के बारे में। नागार्जुन जी ने रसशास्त्र के क्षेत्र में और भैषज्य कल्पना के क्षेत्र में काफ़ी कार्य किया और पंचविध कषाय कल्पना एज पर जैसा भी रोगी है उसके अकॉर्डिंग चीज़ को बनाना, उस पर ध्यान दिया और उसको अच्छे से डेवलप किया। तो इस तरीके से सभी आचार्यों ने कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से योगदान दिया है। तो आगे बढ़ेंगे, आगे और कुछ चीज़ें देखेंगे क्या क्या इसमें है। तो देखिए, सबसे पहले हम जो संहिताएं पढ़ते हैं अपनी आयुर्वेद में वो दो फॉर्म में पढ़ते हैं, एक वृत्तत्रयी और दूसरा हमारा लघुत्रयी रहता है। तो वृत्तत्रयी में भी तीन आती हैं हमारे, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता और वाग्भट जी की दो आती है, अष्टांग हृदय एंड अष्टांग संग्रह। तो जो आचार्य चरक थे उनके पिता का जो नाम था, उनके पिता का नाम विशुद्ध था, ठीक है। और जो सुश्रुत जी थे उनके पिता का नाम था विश्वामित्र। और वाग्भट जो थे उसमें देखते हैं अभी कौन कौन वाग्भट है, उनके पिता का नाम सिंहगुप्त था। अब वाग्भट की जब भी हम बात करते हैं तो हमें दो वाग्भट जनरली याद रहते हैं, वृद्ध वाग्भट एंड लघु वाग्भट। पर आपको ध्यान रखना है एक और वाग्भट थे जो उनके भाई थे दोनों के, जिनका नाम था रस वाग्भट। तो रस वाग्भट, वृद्ध वाग्भट और लघु वाग्भट, ये तीन आपके वाग्भट हैं यहाँ पर, जिन्होंने वृद्ध वाग्भट ने अष्टांग संग्रह दिया, लघु वाग्भट ने अष्टांग हृदय दिया और जो आपके रस वाग्भट थे उन्होंने रस रत्न समुच्चय को दिया। तो ये भी एक तरीके का महत्व, महत्वपूर्ण योगदान था एक रिसर्च के रिसर्च के केस में या फिर आयुर्वेद के केस में अगर हम बात करते हैं। आगे बढ़ेंगे, लघुत्रयी की थोड़ी सी बात करेंगे। तो देखिए लघुत्रयी में भी जो हमारी संहिताएँ आती हैं वो तीन आती हैं, माधव निदान, शारंगधर संहिता और भाव प्रकाश। इसमें जो माधव निदान थी उनका निदान स्थान काफ़ी श्रेष्ठ था और इंद्रकर इनके पिता का नाम था। शारंगधर जी के पिता का नाम दामोदर और भाव प्रकाश के पिता का नाम लटकन तनय मिश्र था। इन्होंने भी काफ़ी योगदान दिया हर एक क्षेत्र में, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, आगे देखेंगे एविडेंसेस, यानी कि जो हमने पूरा की पूरा सीक्वेंस पढ़ा है उसमें क्या-क्या प्रमाण हैं जो कि हमें वहाँ पर प्राप्त होते हैं, तो उन्हीं प्रमाणों की बात करेंगे। तो प्रमाण में सबसे पहले अश्वनी कुमार के बारे में बात होती है, ठीक है। अश्वनी कुमार जी के प्रमाण मांगे गए कि अश्वनी कुमार को जो आपने रखा है एक क्रम में कि जो ज्ञान था वो ब्रह्मा जी से दक्ष प्रजापति जी को मिला, फिर अश्वनी कुमार को मिला, तो ऐसा क्या करा है अश्वनी कुमारों ने कि हम विश्वास कर लें कि उन्हें ज्ञान मिला है। तो देखिए सबसे पहले भगवान अश्वनी कुमार के बारे में जब हम सुनते हैं तो उन्होंने क्या करा था, इंद्र भगवान जो थे उनके लिए इन्होंने अजा के वृषण यानी कि जो गोट टेस्टिस हैं उनको ट्रांसप्लांट किया था उसमें। सबसे पहला इनका यह आविष्कार या एविडेंस था जो मिलता है। दूसरा है राजा खेल जो थे उनकी पत्नी को, जिनका नाम विशाला था, वो घायल हुई थी तो उनकी लेग में इंजरी हुई थी, तो उन्होंने उनकी लेग को धातु का पैर यानी कि आयरन कास्ट की जो एक रोड थी उसके द्वारा इन्होंने यहाँ पर ट्रांसप्लांट किया था। उसके द्वारा सोम राजा, ठीक है, सोम राजा यानी चंद्रमा के बारे में बात हो रही है, उनको जब राज्यक्षमा रोग हुआ था उससे उन्होंने उसको उनको मतलब क्या किया था, उसको शांति करी थी, उस रोग को शांत कर कर उनको उस रोग से मुक्त किया था। तो ये कुछ एविडेंस है जो कि अश्वनी कुमार द्वारा मिलते हैं। तो यहाँ से सिद्ध होता है कि जो पुराने टाइम में ब्रह्मा जी ने स्मरण किया आयुर्वेद में, उस पर काम किया ब्रह्मा जी ने, उसके बाद उसको अच्छे से ज्ञान लेने के बाद में उस पर फिर ज्ञान की अपना जो ज्ञान दिया था वो दक्ष प्रजापति जी को दिया, जिन्होंने भी उस ज्ञान पर क्या हुआ अच्छे से अपने अकॉर्डिंग रिसर्च करी, सर्च करा उस पर और उसको आगे प्रदान किया अश्वनी कुमार को। तो अश्वनी कुमार ने इम्प्लीमेंट किया इनको यहाँ पर और आप देख रहे हैं एविडेंस मिले हैं। तो यही एक रिसर्च का इंट्रोडक्शन है। उसके बाद जो आचार्य चरक थे उनके बारे में जब बात होती है तो आचार्य चरक ने क्या किया था, मेडिसिन फॉर्मुलेशंस यानी चिकित्सा योगों का वर्णन किया था to treat various type of diseases. ठीक है, बहुत सारी डिसीज़ हम देखते हैं चरक चिकित्सा स्थान में, तीस चैप्टर हैं और उन तीस चैप्टर में तीस व्याधियाँ हैं और उनको व्याधियों को शांत करने के लिए कई सौ योग वर्णित हैं। ठीक है, तो ये सब आचार्य चरक ने वर्णित की थी। उसके बाद आगे देखिए आचार्य सुश्रुत। तो आचार्य सुश्रुत जैसा हमने पढ़ा है शल्य क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा विद्यवान थे, पर इन्होंने क्या करा था, मैक्रो और माइक्रो स्ट्रक्चर यानी कि सूक्ष्म व स्थूल संरचनाओं को डिफाइन किया था, परिभाषित किया था। कैसे इन्होंने जो कैडेवर था गर्भ शरीर यानी कि जो कैडेवर था लेडीज़ का, उस पर गर्भ शरीर पर ज़्यादा ध्यान देते हुए इन्होंने विभिन्न अंग प्रत्यंगों के बारे में और गर्भ की जो शरीर वर्णन है गर्भ का शरीर वर्णन है उसके बारे में इन्होंने बताया था। यानी कि इन्होंने जो लेडीज़ का एक कैडेवर था उस पर सब विच्छेदन कर कर, उसका डाइसेक्शन कर कर विभिन्न प्रकार की बहुत सारी नॉलेज प्राप्त की थी और उसको वर्णित किया था। उसके साथ साथ इन्होंने जो वर्णित किया था तो उसमें क्या था, describe and perform many surgery. बहुत सारी सर्जरियाँ बताई थी इन्होंने, जिसमें कि फ्रैक्चर्स, अस्थि भग्न होने पर, लिंगनाश यानी कैटरेक्ट जो कि अक्षी रोग है, नासा संधान यानी कि राइनोप्लास्टी, इस तरीके की बहुत सारी सर्जरियाँ परफॉर्म की थी और बताया था। तो इससे भी हमें पता लग जाता है कि जो हमारा ज्ञान है ब्रह्मा जी से दक्ष प्रजापति को, फिर अश्वनी कुमार जी को, फिर इंद्र को, और इंद्र के द्वारा भगवान धन्वंतरी के द्वारा जब सुश्रुत जी को मिला तो वो ज्ञान बिल्कुल सत्य था और वो ज्ञान सत्य होने के कारण ही ये इतनी सारी चीज़ों पे चिकित्सा कर पा रहे थे और उसका ज्ञान ले पा रहे थे या दे पा रहे थे। आगे बढ़ेंगे, आगे बात करेंगे आचार्य नागार्जुन के बारे में। आचार्य नागार्जुन क्या कहते हैं? आचार्य नागार्जुन जी रसशास्त्र के और भैषज्य कल्पना के क्षेत्र में काफ़ी विद्यवान थे। तो उन्होंने आयुर्वेदिक थेरेपी बताई थी किसके द्वारा? रतन और उपरतन के द्वारा, धातु उपधातु के द्वारा, रस महारस और उपरस और साधारण रस, ये बहुत सारे फॉर्मुलेशंस के द्वारा इन्होंने बताया था कि आप वहाँ पर आयुर्वेदिक थेरेपी यानी कि वहाँ पर चिकित्सा कर सकते हैं। और हम पढ़ते भी हैं बहुत सारे योगों में इनका यूज़ किया भी जाता है। आगे देखते हैं टॉक्सिक मटेरियल, जैसे कि पारद है, गंधक है, उनको इन्होंने डिटॉक्सीफाई किया था बहुत सारे संस्कारों के द्वारा। तो संस्कार इन्होंने वर्णित किए थे जिससे कि एक विष को भी हम एक औषध के रूप में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आगे देखेंगे कुछ और हैं जो हमारे सब्जेक्ट हैं, वो क्या-क्या सिखाते हैं हमें। तो सब्जेक्ट की बात करेंगे तो सब्जेक्ट में देखिएगा सबसे पहले शरीर क्रिया, क्रिया शारीर, जो भी हम कहें, अग्नि के बारे में बताया गया, अग्नि का कॉन्सेप्ट वहाँ समझाया गया जो हमारे डाइजेशन में यानी कि पाचन में सहायक होता है, और जो पाचन होता है वो हमारा अवस्था पाक के अनुसार सहायक होता है, जिसमें कि तीन स्टेजेस होती हैं, हम जानते ही हैं। तो ये भी एक रिसर्च थी जिसके बेसिस पर ये चीज़ें बताई गई थी कि जो पाचन है उसके लिए अग्नि रिस्पॉन्सिबल है, जठराग्नि, और जठराग्नि रिस्पॉन्सिबल है पाचन के लिए, तो वो पाचन जो है वो तीन स्टेजेस में होता है, तो तीन स्टेजेस वहाँ पर बताई गई हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं रचना शारीर यानी कि एनाटमी के बारे में, तो वो अस्थि की संख्या, मर्म शारीर और मर्म आघात लक्षण। मर्म पर अगर चोट लगेगी तो क्या हो सकता है, यानी वाइटल पार्ट्स जो हैं अपने बॉडी के, वो सब बताए गए थे। उसके बाद रसशास्त्र की अगर हम बात करते हैं तो देखिए रसशास्त्र में विभिन्न कल्पनाएं जिसमें कि स्वरस, कल्क, क्वाथ, हिम और फांड, ये बताई गई। ये क्यों बताई गई? कई बार ऐसा होता है कि कई जो बच्चे होते हैं वो स्वरस नहीं पी सकते क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा तीक्ष्ण प्रभाव का होता है, तो उनको उनके अकॉर्डिंग चेंज कर कर वही औषध को उनके अकॉर्डिंग चेंज कर कर हमें वटी के रूप में यानी कि कल्क जो कल्क कल्पना है उसके रूप में देनी पड़ती है। तो ये बहुत सारी कल्पनाएं हैं जो कि रसशास्त्र में एक रिसर्च के तहत बताई गई थी।
आगे देखिए अगत तंत्र में जांगम विष और स्थावर विष के इनके विष लक्षण और प्रतिविष के बारे में बताया गया कि क्या आपको लक्षण मिलेंगे, कौन सी गति होती है। जांगम विष में उर्दू गति हो रही है, स्थावर विष में अधय गति हो रही है, ये सब रिसर्च हुई थी यहाँ पर और उससे हमें इंट्रोड्यूस कराया गया था। आगे बात करते हैं सब्जेक्ट में ही काय चिकित्सा। काय चिकित्सा में व्याधि की लक्षण, संप्राप्ति और चिकित्सा के बारे में हम कोरिलेट करते हैं। आज की डिसीज जो आजकल हमें डिसीज़ मिलती हैं उसकी डिसीज़ के साथ में आप कोरिलेट कर सकते हैं। उसी तरीके से द्रव्य गुना में मेडिसिनल जो प्लांट्स हैं हमारे उसकी प्रॉपर्टीज़, उसके साइंस पढ़ते हैं। आहार द्रव्य जो आहार द्रव्य या अन्न द्रव्य वर्ग है उनके बारे में, विष द्रव्य वर्ग के बारे में हम इसमें पढ़ते हैं। पंचकर्मा में देखते हैं हम लोग इम्प्योर ब्लड जो है वो बॉडी से रिमूव किया जाता है लीच थेरेपी के द्वारा। उसके साथ साथ ही कुछ और विशेष चीज़ें हैं जिसमें कि हम बाल रोग में देखते हैं संस्कार। आज भी हम देखते हैं ट्रेडिशनल्स में कि बच्चा बर्थ लेता है, बेबी बर्थ लेता है तो उसके ग्यारह दिन बाद नामकरण संस्कार होता है। फिर उसके एक साल के अंदर अंदर उसका केश जो है यानी कि उसके जो बाल कटवाए जाते हैं वो संस्कार किया जाता है। तो विभिन्न प्रकार के संस्कार फॉलो किए जाते हैं आज भी। तो इट मीन है कि ये जो रिसर्च हुई थी ये बिल्कुल सत्य थी और बिल्कुल इम्पैक्टली मतलब परफॉर्म होने वाली थी वहाँ पर। उसके बाद देखेंगे मॉडर्न पॉइंट ऑफ व्यू से क्या बताया गया है। तो देखिए हिप्पोक्रेटिस के बारे में। हिप्पोक्रेटिस ने हिप्पोक्रेटिस ओथ दी थी जो फिजिशियंस करते थे, वो आज तक भी कराई जाती है और फॉलो कराई जाती है। गैलन के द्वारा डाइसेक्टेड किया गया था सबसे पहले एनिमल्स को। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने डिस्कवर की थी पेनिसिलिन और एक एरा को बिगिन किया था जो कि एंटीबायोटिक एरा था आपका पूरा का पूरा। तो इस तरीके से रिसर्च का पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन है कुछ एविडेंस के साथ में, जो कि हमारा पहला पॉइंट है सी सी I am syllabus के अकॉर्डिंग रिसर्च में, वो हमने कवर किया। आगे की आने वाली वीडियोस में हम बाकी टॉपिक्स को पॉइंट टू पॉइंट कवर करते चलेंगे। Thank you so much to being with us.